स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे YouTube channel पे। मैं हूं हिमांशु और आज की इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Statistics के chapter measure of central tendency का पार्ट 16। यानी कि इससे पहले मैं 15 पार्ट अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने वो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन पे जाके दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप उन पार्ट्स को देख सकते हैं और Measure of central tendency को स्टार्टिंग से समझ सकते हैं, या फिर ऊपर आ रहे आई के बटन पे क्लिक करके भी आप उन पार्ट्स को देख सकते हैं। आज के पार्ट की बात करूंगा मैं गाइस, तो आज के पार्ट में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कि कैसे हम Harmonic mean को निकाल सकते हैं, वो भी Individual series में। तो ये करते हैं गाइस आज की वीडियो स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दीजिए और साथ में आ रहे बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आइए करते हैं गाइस आज की वीडियो स्टार्ट।
तो आइए देखते हैं गाइस कैसे हम Harmonic mean को निकाल सकते हैं, वो भी किस सीरीज़ में सर, Individual series में। तो सबसे पहले Harmonic mean को निकालते कैसे हैं गाइस, ये जानने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि Harmonic mean को निकाला क्यों जाता है। जब हमने Arithmetic mean को निकाल लिया, Geometric mean को निकाल लिया, तो Harmonic mean को निकालने की क्या ज़रूरत पड़ी। तो सर Harmonic mean कब निकाला जाता है, जब हमें Average निकालना हो क्वेश्चन में, क्या निकालना हो सर, Average निकालना हो, तब हम Harmonic mean का यूज़ करते हैं। सर Average निकालना हो तब Harmonic mean का यूज़ करते हैं, लेकिन Average निकालने के लिए तो हम Arithmetic mean का भी यूज़ करते हैं और Geometric mean का भी यूज़ करते हैं, बिल्कुल सर। बट हार्मोनिक निकालने के लिए Harmonic mean का तब यूज़ करते हैं जब हमें किसका Average निकालना हो, जब हमें क्वेश्चन दिया हो डिस्टेंस से रिलेटेड या फिर यूनिट से related. What is meaning sir, पहले लिख लीजिए सर मेरे साथ। We use the harmonic mean, we use the harmonic mean to compute the average, to compute the average when the question is related to distance। जब आपका क्वेश्चन जो है गाइस डिस्टेंस से रिलेटेड हो और फिर बोला जाए आप Average निकाल के बताओ, तो फिर हम किसका यूज़ करेंगे, Harmonic mean का यूज़ करेंगे। सर समझ में नहीं आया, मैं समझाता हूँ गाइस। सपोज करिए ये हैरी है, मान लीजिए ये कौन है, ये हैरी है। इसने ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाने के लिए, ए पॉइंट से ये कहाँ तक गया, बी पॉइंट तक गया, और यहाँ पे इसकी स्पीड थी 50 kilometre per hour, 50 kilometre per hour इसकी स्पीड थी। और फिर अगेन जब ये बी से ए की तरफ आया, जब ये बी से ए की तरफ आया तो इसकी स्पीड थी 40 किलोमीटर पर आवर। और हमें बोला गया find Average. हमें क्या बोला गया गाइस यहाँ पे, फाइंड Average. अब आप लोग क्या करेंगे यहाँ पे, सर Average बोला है तो सिंपल Arithmetic mean निकाल देंगे, 50 और 40 को जोड़ दिया, 2 से डिवाइड कर दिया। लेकिन सर यहाँ पे ऐसे नहीं करना है, यहाँ पे आपको Arithmetic mean नहीं निकालना है, यहाँ पे आपको Harmonic mean निकालना है, क्योंकि यहाँ पे हमें Average तो निकालना है, बट Average किसका निकालना है गाइस, डिस्टेंस से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो हमें यहाँ पे Harmonic mean निकालना होगा। तो सर क्वेश्चन में कैसे पता चलेगा कि हमें Arithmetic mean निकालना है, Geometric mean निकालना है या Harmonic mean निकालना है? सर अगर क्वेश्चन ने आपको बोल दिया find out the harmonic mean, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सीधा सीधा आप Harmonic mean निकाल देंगे। बट अगर आपको क्वेश्चन कुछ स्पेसिफाई नहीं करता कि आपको Arithmetic mean निकालना है या Geometric mean निकालना है या Harmonic mean निकालना है, तो फिर आपको क्वेश्चन को पढ़ के समझना होगा कि यहाँ पे Harmonic mean निकालना है या Arithmetic mean निकालना है या फिर Geometric mean निकालना है। तो जहाँ पे भी डिस्टेंस से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए वहाँ पे आपको Harmonic mean निकालना होगा। ठीक है सर। अब सर बात करें Harmonic mean को कैसे निकालते हैं, वो भी किस सीरीज में सर, Individual series में। ठीक है सर, तो मेरे साथ पहले फॉर्मूला लिख लीजिए Harmonic mean को निकालने का। Harmonic mean को निकालने का फॉर्मूला लिखिएगा सबसे पहले मेरे साथ। Harmonic mean को निकालने का फॉर्मूला लिख लीजिएगा मेरे साथ। Harmonic mean is equal to n upon में सिग्मा 1 अपॉन में एक्स। ये फॉर्मूला है गाइस Harmonic mean को निकालने का Individual series में। फॉर्मूला दिख गया होगा गाइस, ठीक है सर, नोट कर लीजिएगा। ठीक है, अब एक क्वेश्चन कर लें। जी सर, तो मेरे साथ क्वेश्चन लिखिए गाइस। मान लीजिए मुझे ऑब्जर्वेशंस दिए हुए हैं, दिख रहा होगा गाइस? जी सर, ठीक है। मान लीजिए गाइस मुझे ऑब्जर्वेशन दिया हुआ है, यानी कि मुझे एक्स दिया हुआ है, कितना कितना दिया हुआ है सर? मान लीजिए मुझे एक्स दिया हुआ है 3 2 4 5 6 और 7। ये मुझे ऑब्जर्वेशंस दिए हुए हैं मान लीजिए गाइस। अब इन ऑब्जर्वेशंस की मदद से मुझे क्या निकालना है, Harmonic mean को निकालना है। तो कैसे करेंगे देखते हैं गाइस। अब ये ऑब्जर्वेशंस दिए हुए हैं, अब इसकी मदद से आपको Harmonic mean को निकालना है। तो देखिए कैसे करेंगे गाइस। अब आपको एक और कॉलम बनाना पड़ेगा सर, वो किस चीज़ का कॉलम बनाना है? फॉर्मूला क्या है गाइस, एन अपॉन में सिग्मा 1 अपॉन में एक्स, यानी कि आपको 1 अपॉन एक्स का एक और कॉलम बनाना पड़ेगा। तो सर मेरे साथ एक और कॉलम बनाइए, यहाँ पे 1 अपॉन एक्स का एक और कॉलम बनाना है। ठीक है सर, एक्स ये रहा, 1 एक्स से क्या कर दीजिए, 1 को डिवाइड कर दीजिए। ठीक है सर, तो यानी कि 1/3 करेंगे। ठीक है सर, तो 1/3 करिएगा इस, क्या हो जाएगा 0.33, 0.33। ठीक है, नेक्स्ट करिएगा इस 1 डिवाइड बाई 2 0.5। ठीक है, 0.5। नेक्स्ट करिएगा इस 1 डिवाइड बाई 4 0.25, 0.25। नेक्स्ट करिएगा इस 5, तो 1 डिवाइड बाई 5 0.2, 0.2। नेक्स्ट करिएगा इस 1 डिवाइड बाई 6, 1 डिवाइड बाई 6 0.166 0.16। Next करिए गाइस, 1 डिवाइड बाई 7 0.14, तो this is your 0.14। अब क्या करना है सर, अब फॉर्मूला क्या है गाइस, सिग्मा 1 अपॉन एक्स, तो यहाँ पे सिग्मा 1 अपॉन एक्स निकाल दीजिए। कैसे सर, इन सबको ऐड कर देंगे, तो ऐड कर दीजिए गाइस, कितना कितना है गाइस आपका 0.33 प्लस में 0.5 प्लस में 0.25 प्लस में 0.2 प्लस में 0.16 प्लस में 0.14, ये निकाल दिया गाइस, ये आ गया आपका 1.58। ठीक है sir, this is your 1.58। अब गाइस n कितना है, n क्या होता है गाइस, हमारा नंबर ऑफ आइटम्स होता है, तो 1 2 3 4 5 6, हमारा n कितना है गाइस 6। ठीक है सर, अब आप Harmonic mean निकाल देंगे। ठीक है सर, Harmonic mean निकाल दीजिए गाइस, फॉर्मूला आपको पता ही है, क्या फॉर्मूला है गाइस, ऊपर लिखा हुआ है आपने फॉर्मूला आपने लिखा हुआ है गाइस, क्या फॉर्मूला है, n, तो n कितना है गाइस आपका 6 अपॉन में सिग्मा 1 अपॉन एक्स कितना है गाइस 1 अपॉन 58, तो 6 अपॉन में 6 को डिवाइड कर दीजिए गाइस 1 अपॉन 58 से, आंसर आ जाएगा आपका 3.79। तो Harmonic mean क्या हो गया गाइस आपका 3.79, this is your answer. तो इस तरीके से हम Harmonic mean को निकाल सकते हैं गाइस Individual series में। बहुत ही ईजी था गाइस, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं था, बहुत ही सिर्फ फॉर्मूले में पुट करना है आपको। ठीक है सर, ठीक है सर। तो आप गाइस प्रैक्टिस करिए Harmonic mean की Individual series में। नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि कैसे आप Discrete series और Frequency distribution series में Harmonic mean को निकाल सकते हैं। फिर भी कोई डाउट होता है अगर गाइस इसमें तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके डाउट्स को क्लियर करने की। So thanks for the watching guys, have a nice day.